Jharkhand के दुमका के हंसडीहा थाना क्षेत्र के एक गांव में एक स्पेनिश महिला के साथ हुए सामूहिक दुष्कर्म एवं मारपीट के मामले में गिरफ्तार तीन आरोपियों को रविवार को न्यायिक दंडाधिकारी प्रथम श्रेणी की कोर्ट में प्रस्तुत करने के बाद न्यायिक हिरासत में दुमका सेंट्रल जेल भेज दिया गया। मामले में फरार अन्य चार अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस लगातार छापेमारी में जुटी है। गिरफ्तार अपराधियों के नाम का खुलासा करने से पुलिस बचती रही। वहीं पीड़ित महिला की कोर्ट में दंडाधिकारी के सामने एक के तहत बयान दर्ज कराया गया। पीड़िता के बयान पर हंसडीहा थाना में सात आरोपियों के खिलाफ आईपीएस की धारा तीन सौ पंचानवे एवं तीन सौ छिहत्तर के तहत प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। दुमका के पुलिस अधीक्षक पीताम्बर सिंह खेरवार ने कहा कि आरोपियों को जल्द से जल्द कड़ी से कड़ी सजा दिलाने के लिए पुलिस कोर्ट से स्पीड ट्रायल का आग्रह करेगी। दुमका में स्पेनिश महिला के साथ हुए सामूहिक दुष्कर्म का खुलासा रविवार को पुलिस अधीक्षक पीताम्बर सिंह खेरवार ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया। Jharkhand की उपराजधानी दुमका के हंसडीहा थाना क्षेत्र अंतर्गत एक गांव में स्पेनिश महिला के साथ सामूहिक दुष्कर्म, मारपीट एवं लूटपाट के मामले में पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए तीन आरोपियों को रविवार को न्यायिक हिरासत में दुमका सेंट्रल जेल भेज दिया। घटना बीते एक मार्च की रात की है, जब वर्ल्ड टूर पर अपनी बाइक से निकली स्पेन की विदेशी महिला एवं उसका पति, जिसके साथ यह घटना घटी। एक मार्च को विदेशी दंपति जब दुमका होते हुए पश्चिम बंगाल से नेपाल जा रहे थे तो उन्होंने शाम होने पर हंसडीहा थाना क्षेत्र अंतर्गत कुरमाहाट गांव से करीब दो किलोमीटर अंदर कुंजी बस्ती के निकट एक वीरान जगह में रात्रि विश्राम के लिए एक अस्थायी कैंप लगाया। रात में कुछ स्थानीय असामाजिक तत्वों ने विदेशी दंपति के कैंप में घुसकर विदेशी महिला के साथ सामूहिक दुष्कर्म एवं मारपीट किया। असामाजिक तत्वों ने महिला के पति के साथ भी मारपीट की एवं लूटपाट की। शनिवार को मेडिकल जांच के लिए पीड़ित महिला एवं उनके साथी को फूलो झानो मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल लाया गया। दुमका के पुलिस अधीक्षक पीताम्बर सिंह खेरवार ने महिला की जांच एवं उद्भेदन के लिए दो अलग अलग एसआईटी की टीम गठित की है। रविवार को मामले की जांच के लिए रांची से सीआईडी एवं एफएसएल की टीम पहुंची और दुमका पुलिस के साथ घटनास्थल का मुआयना और जरूरी साक्ष्य एकत्रित किए। एसपी पीताम्बर सिंह ने कहा कि मामले की स्पीड ट्रायल के लिए वे कोर्ट से आग्रह करेंगे ताकि दोषियों को जल्द से जल्द कड़ी सजा मिल सके और एक मिसाल बन सके। साथ ही उन्होंने कहा कि पीड़ित महिला को डालसा के तहत उचित मुआवजा दिलाने के लिए भी वो प्रयास करेंगे।
देखिए, एक तारीख की रात्रि में गश्ती दल के द्वारा गश्त के दौरान दो दो व्यक्ति दिखे विदेशी नागरिक, उन लोगों ने उनको रोका और बताया कि उन लोगों के साथ कुछ घटना हुआ है। और चूँकि वो लोग इंग्लिश और स्पेनिश भाषा में मिला के बोल रहे थे, जिसको लोग सही तरीके से समझ नहीं पाए, लेकिन देखने से लगा कि उन उनके साथ घटना हुआ है, कुछ चोट चेहरे पर दिखा, जिसके आलोक में उसको प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सरैयाहाट नज़दीक में है, वहाँ पर ले गए। तो डॉक्टर को उन लोगों ने बताया कि उनके साथ और जो लड़कों के द्वारा दुष्कर्म की घटना की गई है। तो जैसे इसका सूचना मिला, हम लोगों ने त्वरित कार्रवाई करते हुए वहाँ पर गए और उन लोगों से पूछताछ किया और जैसा उन लोगों घटनास्थल और बाकी चीज़ों को वो बताए और हम लोग ने तुरंत टीम वर्क करके टीम बनाए और छापेमारी किया और उनके द्वारा भी कुछ क्लू बताया गया था कि जिसके आधार पर हम लोग उन अभियुक्तों के तक पहुँच पाए और उनकी गिरफ्तारी हुई। पहले उनसे पूछताछ किया। पूछताछ के क्रम में उन लोगों ने घटना में अपनी संलिप्तता स्वीकार की है, फलतः उनको गिरफ्तार किया गया है और जो भी उसमें शामिल और लोग हैं उनकी भी गिरफ्तारी जल्द की जाएगी, चूँकि उनका नाम पता सत्यापन हो चुका है और सबके नाम आ गए हैं हम लोग पास डिटेल में। और भी कुछ बातें उसमें होंगी तो फिर पूछताछ के बाद अगर कोई नया तथ्य आएगा तो उसको भी हम लोग शामिल करेंगे, क्योंकि इसमें काफ़ी गंभीर विषय था। इसमें एसआईटी का गठन दो किया गया है, एक जो अनुसंधान में के, कैसे केस डायरी लिखें, कैसे एविडेंस को कलेक्ट करें, इसके लिए टीम का गठन किया गया है। साथ ही साथ रांची से एफएसएल की टीम और सीआईडी की टीम भी आई, ज्वाइंट रूप से घटनास्थल का हम लोगों ने निरीक्षण किया और उसको वैज्ञानिक तरीके से अनुसंधान हो रहा है, टेक्निकली सपोर्ट भी हम लोग को मिल रहा है और अच्छे तरीके से डायरी लिख कर इसको कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाना है। और दूसरा टीम बनाया गया है जो जो शेष बचे अभियुक्त हैं उसका लगातार आसूचना का संकलन कर रहे हैं और रेड कर रहे हैं, छापेमारी कर रहे हैं। हम लोग जल्द ही जितने भी बचे हैं उन सभी अभियुक्तों को गिरफ्तारी कर लेंगे और अनुसंधान में जितने भी पक्ष हैं, तकनीकी रूप से हो या वैज्ञानिक अनुसंधान में जो तथ्य आएंगे, बेहतर तरीके से डायरी लिख कर उसको हम लोग कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाएंगे और इसको हम लोग स्पीडी ट्रायल में डालेंगे और निश्चित तौर पर इसमें जो भी है ऐसा घटना की है उन लोग को हम लोग कानून के दायरे में ला के कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाएंगे।
सर पीड़िता के बारे में बताएं अभी क्या बयान दर्ज हो?
स्टेट के सामने एक सौ चौंसठ का बयान चल रहा है और बयान दे रही हैं।
आगे की क्या योजना?
यही है कि सबकी गिरफ्तारी अविलंब करना और साथ ही साथ कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाना अभियुक्तों का, ताकि एक मिसाल बने और भविष्य में इस तरह का घटना करने से पहले सोचे लोग, इस तरह का घटना दोबारा ना हो। ये एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना है, शर्मसार करने वाली घटना है। इसमें जितनी निंदा करें उतनी कम है। हम लोग भी इसे काफ़ी दुखी हैं, लेकिन जितना जल्द हो सके हम लोग की तरफ से उस सबों को गिरफ्तार करेंगे और गिरफ्तार करके कड़ी से कड़ी सज़ा दिलाने के लिए हम लोग माननीय न्यायालय में स्पीडी ट्रायल के लिए आग्रह करेंगे।
सर कितना आरोपी?
सर आरोपी
पीड़िता को न्याय के लिए हम लोग का डालसा के द्वारा जो तय प्रावधान है भारत में कि डालसा के द्वारा उनको मुआवजा दी जाती है, उसके लिए भी हम लोगों ने प्रोसेस किया है और उसको जितना जल्दी हो सके अविलंब उसका हम लोग फाइनल उसमें करेंगे।
सर कुल कितने एक्यूज्ड?
कितना मुआवजा मिलता है?
देखिए, मुआवजा में इस तरह की घटना में पाँच से दस लाख के बीच में मिलता है। हम लोग उसको मैक्सिमम मुआवजा दिलाने का प्रयास करेंगे।